इसमें षड्यंत्र की क्या बात हो गई? मुझे तो यही बात नहीं समझ में आती है।
Lalu Yadav के जो शासनकाल रहा है सर, उसमें हम लोगों ने बहुत कुछ देखा है।
जेल भेजना है तो आप भेजिए, लेकिन बाकी लोग के लिए क्यों नहीं जेल भेज रहे? सिर्फ लालू प्रसाद ही क्यों?
तो जेल जाने के लिए बिल्कुल सही है।
Lalu Yadav से तो 200 परसेंट बेहतर है सर।
Lalu Yadav को एक साजिश के तहत फंसाया जा रहा है।
Lalu Yadav जेल अगर जाएंगे तो अगर बुरा किए हैं तो जा सकते हैं।
नीतीश जी एक अच्छे नेता हैं, इसमें दो राय नहीं है।
Lalu Yadav ऐसा नेता है, फर्स्ट लीडर Lalu Yadav है जो गरीबों का आवाज़ दिया। आज
नमस्कार, मैं उखंड ज्योति, आप देख रहे हैं The India Top. देखिए, अब फिर से एक बार काल मंडराने लगा है, lalu prasad yadav जेल जाने वाले हैं। राजनीतिक गलियारे में चर्चा शुरू हो गई है कि lalu prasad yadav पर फिर से संकट आ गया है और अब lalu prasad yadav जेल जा सकते हैं। बहरहाल लोगों का क्या कहना है, अभी हम Patna जंक्शन पर मौजूद हैं, लोग क्या कहते हैं हम जानने की कोशिश करेंगे। क्या लगता है lalu prasad yadav जेल जा सकते हैं?
देखिए, 25 तारीख की सुनवाई उनकी होगी। 25 तारीख को CBI ने आ, सुप्रीम कोर्ट में एक वो दिया है, उसमें 25 तारीख को ये तय तिथि तय हुई है Lalu Yadav की सुनवाई जो होगी, जो डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपया निकासी के बा, बात है उस मामले पर।
तो क्या लगता है कि जिस तरह से कहा जा रहा है कि जेल जाने पर बात पर हम आते हैं, क्या भाजपा का षड्यंत्र है?
नहीं नहीं, इसमें षड्यंत्र की क्या बात हो गई? मुझे तो यही बात नहीं समझ में आती है। जब उसी पे उनको सजा मिल चुकी थी और 60 लाख रुपए जुर्माना पे, तो भाजपा का षड्यंत्र है, ये आप लोग क्या सवाल करते हैं?
लगातार तो महागठबंधन इस बात का आरोप लगाता है।
तो लगा भाई, उसका अपना बचाव करेगा ना, सेल्फ डिफेंस में तो आदमी कुछ बोलेगा ना जी, हैं? तो ब-, ब-, ये ना कहिए पूरी बात, आप ऐसा बात बोल रहे थे कि हम गड़बड़ा जाते हैं। हाँ, तो
नहीं, नहीं, दे, दे, देखिए, ये, नहीं, ये जो है ये पूरी तरीके से इसमें कोई संदेह नहीं है कि भाजपा का षड्यंत्र है और जो एनडीए है वो इंडिया से डरा हुआ है, क्योंकि हरियाणा का जो महाभ्रष्ट बलात्कारी बाबा है, बाबा राम रहीम, वो सात सात बार अभी तक पेरोल पे बाहर आ गया और हरियाणा में इस तरह का दंगा हो रहा है। जहां जहां भाजपा की सरकार है वहां वहां दंगा हो रहा है। और लालू प्रसाद का बिहार छोड़ के भाग गया है कि विदेश चल गया है। विजय माल्या गए, नीरव मोदी गए, मेहुल चौकसी गए, कोई एक भी जितने भी भगौड़ा है, साल गद्दार लोग है, करोड़ों अरबों रुपया लेके भाग गया और वो बाहर नहीं, माने इंडिया में नहीं है। और जो आ, और जो लालू जी है क्या बिहार छोड़ के भाग गया है? तो ये सारा सारी जो है भाजपा जो है ये रहने से, और वो देख रहे हैं कि जो I N D I A जो है वो पूरा मजबूती के साथ आ रहा है और फासिस्टवाद शक्तियों का जो मिटाने का कार्य कर रहा है और उसमें आगे बढ़ रहा है। तो इन लोग जो है उससे बखुला गए हैं और सोचते हैं कि किसी तरीके से हम ये जो I N D I है इस गठबंधन को विध्वंस करें, इसको तोड़े, लालू जी का पुनः साजिश की तरह जेल भेजे। जेल भेजना है तो आप भेजिए, लेकिन बाकी लोग के लिए क्यों नहीं जेल भेज रहे? सिर्फ लालू प्रसाद ही क्यों? आज जो अजीत पवार सैंतीस हजार करोड़ का घोटाला में थे तो बीजेपी का वॉशिंग मशीन है कि उधर जैसे गया उनका वॉशिंग पाउडर निर्मा धुलाई हो गया।
तो क्या लगता है कि इंडिया गठबंधन को दबाने की कोशिश की जा रही है?
बिल्कुल इसमें कोई संदेह नहीं है, इंडिया गठबंधन को दबाने का कोशिश किया जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से एक राष्ट्रीय चैनल ने उनको बढ़त दिखाया तिरसठ परसेंट, ये पूरी तरीके से जो एनडीए गठबंधन है वो घबरा गया है और उसको ये डर है कि यदि लालू जी बाहर रह गए तो हम लोग चौबीस में अपना फासिस्टवाद मंसूबा में कामयाब नहीं होंगे।
क्या लगता है सर उनको पर अब कहीं ना कहीं काल आ गया है कि और वो जेल जा सकते हैं, चर्चा चल रहा है इस बात।
देखिए वो तो खैर सबको पता है कि वो घोटाला तो हुआ है सर, कोई डिनाई नहीं कर सकता है, घोटाला तो हुआ है। अगर सीबीआई ने चार्जशीट दिया है, उस पर सुनवाई हो रही है, तो वो इंडिया I N D I तोड़ने का क्या बात है? ये बोल रहे हैं कि बीजेपी का ट्रैप है, ऐसे है। जो पार्टी से रूलिंग होती है, ठीक है, वो एकदम प्रो गवर्नमेंट कभी नहीं होती है, वो अपने तरीके से वो रूल करना चाहेगी, जो आपके विपक्ष में बैठता है वो डिफेंस करेगा। तो इसमें ट्रैप व्रैप का बात नहीं है, हमारे पास कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है। नीतीश जी एक अच्छे नेता हैं, इसमें दो राय नहीं है।
मोदी जी का डंका पूरे बिहार भारत से बाहर में बज रहा बज रहा है, लेकिन विजय माल्या को क्यों नहीं ला रहे वो?
देखिए सर, ऐसा है ना कि ये क्या है ना, ये फेसबुक यूनिवर्सिटी का ज्ञान है सर कि विजय माल्या को मोदी जी भगा दिए। उसका हाँ,
भगा नहीं दिया उसको, वहां से ला क्यों नहीं?
नहीं नहीं, फे, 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 फेसबुक यूनिवर्सिटी का ज्ञान नहीं है वो।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट सर, वहाँ से किस चिल्लाइए मत कि देखिए हमारे पास दो ऑप्शन है, एक कोयला है सर और एक गाय का गोबर वाला उपला है।
नहीं नहीं, वो कब भागी आप ये बताइए।
अब हमारे पास सोना है ही नहीं, ठीक है, हमारे लिए ना नीतीश प्रो हैं ना मोदी प्रो हैं, लेकिन अब हम लोग बस मजबूरी में एक ऐसा चुनाव करना है ना जो हम लोग के लिए थोड़ा ज़्यादा हम लोग के प्रो हो। तो वैसे में सर नीतीश को हम लोग सपोर्ट करते हैं, क्योंकि lalu yadav के जो शासनकाल रहा है सर, उसमें हम लोगों ने बहुत कुछ देखा है, नो डाउट अबाउट that, ठीक है। वहाँ से नीतीश ने अच्छा कुछ तो किया है सर, ये मानना पड़ेगा। जीडीपी हमारी ग्रो हुई, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल lalu yadav से तो 200 परसेंट बेहतर है सर, इसमें कोई डाउट नहीं है।
lalu yadav से बेहतर है नीतीश।
लेकिन अब यहाँ मैं आपसे पहले ही क्या बोला सर, मैं व्यक्तिगत रूप से किसी को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ सर, मैं बस आपसे ये बोल रहा हूँ कि हमारे पास जब तक कोई एक best of the best option नहीं मिलता है सर, तब तक सर हमको नीतीश से काम चलाना है, हमारा बस ये कहना है सर।
आपको क्या लग रहा है?
ये तो कोर्ट डिसाइड करेगा, हम लोग क्या कौन है? हम लोग को कितना भी बोलने से कुछ थोड़े होने वाला है।
आप क्या आप क्या चाहते?
<laughs> हम लोग को कुछ बोलने से थोड़े होता है। देखते कोर्ट रातों रात बोलता है कि बीपीएससी का बीपीएससी वाले स्टूडेंट को ये अथी में नहीं शामिल, वन टू फाइव में एग्जाम में शामिल नहीं होगा, माने एक वन टू फाइव भर्ती में बहाली नहीं होगा। तो वो तो कोर्ट डिसाइड करेगा, वो तो कोर्ट हम लोग थोड़े हैं भाई, वो तो जानता है कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन कोर्ट जो है ना, कोर्ट कोर्ट होता है, कोर्ट जो डिसीजन देगा वही होगा। हम लोग कितना भी बोलेंगे, लाख चिल्लाते रहेंगे, कुछ भी नहीं होगा, जब तक कोर्ट है कोर्ट ही डिसाइड करेगा।
चाचा, आप लोग कहीं ना कहीं नब्बे का दशक देखे हैं, lalu yadav को जानते हैं अच्छे से, क्या लगता है lalu yadav का चर्चा चल रहा है कि जेल में जाएंगे, क्या लगता है आपका क्या मानना है?
Lalu yadav जेल अगर जाएंगे तो अगर बुरा किए हैं तो जा सकते हैं, इसमें हम यार आप क्या कर सकते हैं। मेरा कहने का मतलब अगर गलत में है तो जेल जाने के लिए बिल्कुल सही है,
जाना चाहिए, क्या लगता है भाजपा फंसा रही है?
जाना चाहिए। वो भाजपा की बात नहीं, जो चोरी किया वो जेल जा सकता है, ये कोई बात नहीं, भाजपा पार्टी की बात नहीं है।
पार्टी है ही नहीं, कोर्ट, कोर्ट के पास है। इस पहले पार्टी पार्टी देखा जाता था, अब तो कोर्ट के पास है, अब तो कोर्ट डिसाइड करेगा ना कि जेल जाएगा कि नहीं जाएगा। तो डेट फिक्स है, उस डेट में क्या होता है अब देखिए।
तो कहीं अब चर्चा चल रहा है कि lalu yadav जेल जा सकते हैं, आपका क्या मानना है?
Lalu yadav जेल जा सकते हैं क्या? Lalu yadav को एक साजिश के तहत फंसाया जा रहा है। Lalu yadav गरीबों का नेता है और आवाज़ दिया है Lalu yadav. पहले के दशक में आप देख लीजिए कि Lalu yadav के पहले का दशक था कि गरीबों के साथ अन्याय किया जाता था। भीम बाबा राम अम्बेडकर साहब के बातों पर रहे, इसलिए Lalu yadav ऐसा नेता है, फर्स्ट लीडर Lalu yadav है जो गरीबों का आवाज़ दिया। आज हम जो भी बोल रहे हैं Lalu yadav का देन है।
तो देखिए, लोगों का साफ-साफ कहना था कि Lalu yadav ने गरीब, दलित, वंचित, अल्पसंख्यकों का तमाम जो वर्ग हैं, गरीब, दलित, अल्पसंख्यक सबको आवाज़ दिए, लेकिन एक बात भी कही जा रही है कि भाजपा का भी एक बड़ा हाथ है फंसाने में, यही कारण है कि आज Lalu yadav को जेल जाने की भी चर्चा चल रही है। ऐसे ही तमाम खबरों को देखते रहने के लिए The India Top को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।